24 फरवरी को अगर आप आगर महानगर में प्रवेश चाहते हैं तो अपने कारिक्रम इस्थागित कर दीजिए क्योंकि दोपहर दो बजे से खिरिया एरपोर्ट से ताजमहल तक यूएस प्रेसिजेंट के वापस लोटने तक पूरे शहर दो भागों में विभाजित हो जाएगा एरपोर्ट से ताजमहल तक का रूट सुरक्ष एजेंचियों के हवाले रहेगा 24 फरवरी को आगरा महानगर में आप जाना चाहते हैं तो अपने सारे कारिकरम रद कर दीजिए क्योंकि यूएस प्रेजिडेंट की ताज बिजिट के चलते ये अरपोर्ट से ताज महल तक का रूट पुलिस के हवाले होगा दोपेर दो बजे के बाद इस रूट पर वाहनों की आवाजा ही रोक दी जाएगी ट्रम की आगरा यात्रा के दोरान महानगर दो भागों में विफाजित रहेगा जहां तक उस दिन जो पुरे रूट में दुकानों का प्रस्ण है जब खिरिया से स्टार्ट करते हैं वहाँ अलड़ी मंडे को उस दिन उनका सब्ताहिक बंद है वो दुकाने बंद रहेंगी बड़ जो फतेहा बात पे मेनी दुकाने है उसको हम लोगों ने बिल्कुर रि स्मार्ट सिटी में लवग 14-4 आये हैं वहां से उसका लाइफ टेलिकास भी करेंगे और कंट्रोल सेंटर से हमारे स्मार्ट सिटी के उससे दिखा जा सकता है प्रिसासर ने जो रूट प्लान तयार किया है उसके अनसार महानगर में नप्रवेस कर बाहर से ही रूट डाइवर्जन किया गया है मरीजों को परिशानी न हो इसके लिए फद्याबाद रोड माल रोड और केंट शेत्र में एम्बूलेंस के साथ ही अन्य विवस्ताएं भी की जाएंगी जो हम लोग ने पूरे रूट की जो प्लान किया था और इसके अलवा एक जो पॉइंट से हमारा इमर्जनसी नंबर जो है 108 का 112 की और फायर सेफटी के लिए भी जिला प्रशासन ने लोगों को परिशानी न हो इसके लिए ब्यापक इंतजामात किये हैं लेकिन प्रेजिडेंट ट्रम्प की सुरक्षा से कोई भी समझोता प्रशासन नहीं करेगा यूएस प्रेजिडेंट डोलाड ट्रम्प की सुरक्षा बेवस्था बेहत फूल प्रूफ होगी यूएस प्रेजिडेंट के आने से पहले दोपेर दो बज़े से 24 फरवरी को एयरपोर्ट से लेका ताज महल तक का रूट पुलिस के हवाले होगा दो बज़े से उनके जाने तक ये सड़क आवाजाई के लिए रोक दी जाएगी जिसके लिए जिलाप्रशासन ने प्रहत रूट प्लान तैयार किया है पत्यवाद रोट से अपने साथे इंद्रजीत के साथ विजय बगहेल सीन्यूच आगरा